हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Brightcom ग्रुप यानी कि BCG के शेयर प्राइस के बारे में। पहले टेक्निकल्स देखते हैं, उसके बाद फंडामेंटल्स में जाएंगे और देखते हैं कि क्या रीज़न है जो इतना कंसोलिडेशन, इतना डाउनसाइड देखने को मिल रहा है। सबसे पहली बात, 2017 से लेके 2021 तक का जो टाइम था, उस टाइम पे ये स्टॉक 2 से 3 से 4 रुपए के बीच में घूम रहा था। तो जिन भी लोगों ने इस प्राइस में बाई किया होगा वो अभी भी प्रॉफिट लेके बैठे हैं, यानी कि उनके पास ऑप्शन है ये स्टॉक सेल करने का। जिन्होंने ऊपर में बाई किया है वो तो सेल नहीं करेंगे, बट ये जो इन्वेस्टर्स हैं इनके पास अभी भी प्रॉफिट में शेयर्स होंगे जो कि वो सेल कर सकते हैं। वो एक रीज़न है जिसके वजह से डाउनसाइड देखने को मिल रहा है। सो अगर आपके ढाई रुपये में शेयर है, अभी भी आप थाउजेंड परसेंट प्रॉफिट में है, सो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे अभी ट्रेड कर रहा है। अब कहाँ तक ये गिरावट देखने को मिल सकती है उसके बारे में बात करते हैं और breakout levels क्या होंगे। सो, यहाँ पे ये वीकली चार्ट है, यहाँ से हम चलते हैं वन डे चार्ट पे। वन डे चार्ट अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक ब्रेकआउट लेवल जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है 29 से 30 के बीच में, अगर ये 29 30 क्रॉस करता है तो एक अपसाइड देखने को मिल सकता है इस काउंटर में। और अगर ये ट्रेंड लाइन के साथ नीचे ही जाएगा जाता है तो फिर ये काउंटर सत्रह रुपये के आसपास आ सकता है। तो अगर आप बाई करने का सोच रहे हैं तो या तो थर्टी के ऊपर बाई कीजिए या फिर थोड़ा और कंसोलिडेट होने दीजिए। सत्रह रुपये से लेके यहाँ पे आप रेंज देख सकते हैं, सत्रह से ट्वेंटी थ्री पे थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ था पहले, तो इस लेवल पे आके रुक सकता है ये काउंटर। सो ये एक रेंज है जहाँ पे आप वेट कर सकते हैं स्टॉक के आने का, या फिर थर्टी अगर क्रॉस करता है तो वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मेरी सलाह ये रहेगी कि अगर आप छोटी क्वांटिटी कोई ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, उसके बाद वेट कीजिए। उससे क्या होगा, अगर ब्रेकआउट देता है तो भी आप प्रॉफिट में बैठे रहेंगे, और अगर नीचे आता है तो आपके पास कैपिटल रहेगा उसे एवरेज करके इस प्राइस में ज़्यादा क्वांटिटी बाई करने के लिए। तो ये तो था टेक्निकल्स। अब चलते हैं फंडामेंटल्स की तरफ। बुक वैल्यू काफ़ी अच्छा थर्टी पे है, यानी कि अगर ये कंपनी दिवालिया हो जाता है आज के तारीख में तो भी पर शेयर आपको थर्टी रुपीज़ मिलेगा, यानी कि पच्चीस रुपये के शेयर के सामने उसका वैल्यू थर्टी रुपीज़ है। ग्राहम नंबर यहाँ पे आप देखिए सिक्सटी एट। अब ये ग्राहम नंबर क्या होता है? ग्राहम नंबर बेसिकली एक स्टॉक का जो फंडामेंटल वैल्यू होता है उसे कैलकुलेट करने के लिए ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है। सो ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा, but sixty eight is a good number. So twenty five से सिक्सटी एट काफ़ी डिफरेंस है। अगर ये स्टॉक प्राइस सिक्सटी एट भी रहेगा तो भी काफ़ी स्ट्रेंथ रहेगी इस काउंटर में। थर्टी रुपीज़ का बुक वैल्यू है, यानी कि बुक वैल्यू इंटू टेन अगर करते तो भी उसे fair value, competitive market value कह सकते हैं, यानी कि तीन सौ रुपया। बट इतना दूर अभी नहीं जाऊंगा, फिलहाल बात करते हैं ट्वेंटी फाइव पे क्यों है। फंडामेंटल्स अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सेल्स फिगर में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हर साल सेल्स बढ़ते जा रहा है, प्रॉफिट भी बढ़ते जा रहा है एंड काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बढ़ रहा है। प्रॉफिट मार्जिन अगर आप देखेंगे 29 से 30 परसेंट का इनका प्रॉफिट मार्जिन है, पर फिर भी ये स्टॉक प्राइस नीचे क्यों जा रहा है उसके बारे में बात करते हैं। प्रॉब्लम यहाँ पे एक ही आ रही है, trade receivable. So company business तो कर रही है लेकिन पैसा आ नहीं रहा है। तो अगर आप कोई भी बिज़नेस करते हैं जिसमें आप सेल कर रहे हैं बट अगर पैसा नहीं आ रहा है सामने से तो फिर आप कर्जे में डूबते जाएंगे, क्योंकि प्रोडक्ट बनाने के लिए आपका एक कॉस्ट है एंड अगर सामने से पैसा नहीं आएगा तो आपको लोन लेना पड़ेगा या फिर दूसरे तरीक़ों से फंड रेस करना पड़ेगा उस ऑर्डर को कंप्लीट करने के लिए। सो, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होता है ट्रेड रिसीवेबल, कि अगर आपने कोई सेल किया है तो उसका पैसा आपके पास आना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे अराउंड 137 डेज़ लगता है पैसा आने में, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। This is around four months, फिर भी पैसा नहीं आ रहा है। यहाँ पे ट्रेड रिसीवेबल्स आप देख सकते हैं बढ़ते ही जा रहा है कंटिन्यूसली। अगर इस पे से बैड डेट्स हो जाएगा तो फिर सारा का सारा जो प्रॉफिट है वो इस कंपनी का चले जाएगा। ये एक मेजर रीज़न है जिसके वजह से BCG का स्टॉक प्राइस नीचे जा रहा है। बाकी सारी चीज़ें तो काफ़ी सही है। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे डिक्रीज़ हुआ है 2021 से 22 में एंड एफ आई आई का वो जो प्रमोटर होल्डिंग था वो एफ आई आई के पास गया है एंड पब्लिक के पास 75% था, अभी 66% है। शेयर होल्डिंग में कोई इशू नहीं है, बिजनेस में भी कोई इशू नहीं है। सिर्फ ट्रेड रिसीवेबल्स अगर सुधरता है तो काफ़ी अच्छा अपसाइड देखने को मिल सकता है इस काउंटर में। और दूसरा जो कंसोलिडेशन हो रहा है वो अगर एक बार ख़त्म होएगा तो काफ़ी अच्छा रिवर्सल इस काउंटर में देखने को मिल सकता है। तो अगर आपने ऊपर के लेवल्स पे बाई किया है, थोड़ा और वेट करना पड़ेगा आपको, क्योंकि आज नहीं तो कल रिवर्सल ज़रूर देखने को मिलेगा BCG के स्टॉक प्राइस में। Thank you for watching this video. Please do subscribe for regular updates.